TISSNET 2021 Maths and Logical Reasoning section, and this is question number 44. So this question says a rhombus and a kite both do not have. So दोनों में both do not have, दोनों में क्या चीज़ नहीं है, both do not have. देखिए इस क्वेश्चन को थोड़ा सा समझना पड़ेगा पहले हमें। ये geometry का क्वेश्चन है और rhombus क्या होता है, काइट क्या होता है, ये हमें पता होना चाहिए। बेसिकली rhombus की एक छोटी सी डेफिनेशन ये होती है कि इसकी सभी जो फोर साइड्स हैं वो इक्वल होती हैं, all four sides are equal, है ना। और काइट की डेफिनेशन ये होती है कि इसकी एडजेसेंट साइड्स इक्वल होती हैं, two pair of adjacent sides are equal, at least two pairs of adjacent sides are equal. जैसे अगर आप rhombus को समझेंगे तो rhombus में कुछ हम ऐसे बोल सकते हैं, ये एक rhombus है क्योंकि इसकी चारों साइड्स इक्वल है। और अगर हम काइट को बोलेंगे तो उसके two pair of opposite sides, two pair of adjacent sides are equal, मतलब ये दोनों आपस में इक्वल है और ये दोनों आपस में इक्वल है, इतना होगा। अब मैं आपको बता देता हूं कि rhombus की डेफिनेशन में सिर्फ इतना लिखा हुआ है कि इसकी चारों साइड इक्वल है, तो उस डेफिनेशन में हमारे बाकी सब कुछ भी आ जाते हैं, जैसे स्क्वायर भी आ जाता है, है ना, जिसमें चारों एंगल इक्वल हो जाते हैं, वो स्पेशल केस है rhombus का। तो ऐसे ही काइट में exactly two pair of opposite sides equal होती हैं, बट अगर उसकी चारों साइड्स इक्वल हो जाए, वो rhombus भी बन जाए, स्टिल हम उसे काइट बोल सकते हैं, स्टिल हम ये बोल सकते हैं कि ये स्पेशल केस है काइट का, है ना, rhombus is a special case of kite. तो उस चीज़ की मैं अभी डिस्कशन करूंगा आपके साथ। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी डेफिनेशन बता दी आपको, लेकिन अगर अब आप देखोगे क्वेश्चन में क्या बोला हुआ है, क्वेश्चन में ये बोला हुआ है कि कौन सी ऐसी चीज़ है जो rhombus में भी नहीं होती है हमेशा, और कौन सी ऐसी चीज़ है जो हमेशा काइट में भी नहीं होती है। ठीक है, अब rhombus की कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, जैसे कि पहला लिखा है, पहले rhombus के हिसाब से पढ़ लेते हैं। पहले ऑप्शन के हिसाब से rhombus have adjacent sides, बिल्कुल इसकी तो चारों साइड्स इक्वल होती हैं, तो एडजेसेंट साइड्स तो इक्वल होंगी होंगी। तो पहली वाली प्रॉपर्टी तो rhombus की प्रॉपर्टी होती है। उसने पूछा है कौन सा नहीं हो सकता। Can we से जब rhombus की वो प्रॉपर्टी होती है और हमें ये बताना है कि जो दोनों में नहीं है, तो ये तो rhombus में है, तो अगर कोई चीज किसी एक में भी है, rhombus में है या फिर काइट में है, तो can we say that वो दोनों में तो नहीं हो सकती ना, किसी एक में भी है तो हम ये कहेंगे दोनों में नहीं है। तो can we से ये तो rhombus में होता ही है कि दोनों एडजेसेंट साइड्स होती हैं, तो can we से ये दोनों का पार्ट तो नहीं हो सकती है ना, इसमें भी नहीं इसमें भी नहीं, अगर एक में भी है तो इसका मतलब ये नहीं बोल सकते कि दोनों में नहीं है। तो can we say that ये वाला हमारा आंसर नहीं हो सकता क्योंकि rhombus की ये प्रॉपर्टी है, ये तो rhombus में हंड्रेड परसेंट होता है, तो do not have का तो ऑप्शन ही नहीं है। उसने कहा कौन सा नहीं है, हमने कहा ये तो पक्का है rhombus में। अभी आप rhombus के हिसाब से ही सोचो, अगर एक में भी है तो हमारा आंसर नहीं हो सकता क्योंकि दोनों में नहीं होना चाहिए, और एक में भी है तो इसका मतलब दोनों में नहीं है, है ना। ऐसे ही हैव इक्वल अपोजिट साइड्स। अब rhombus में अपोजिट साइड तो इक्वल होती हैं, तो rhombus में तो होती हैं, हमेशा होती हैं, हमेशा होती हैं, तो कैन वी से ये डू नॉट का तो पार्ट है ही नहीं। ऐसे ही अगर आप सी ऑप्शन को छोड़ दोगे, डी पे जाओगे, बाइसेक्टिंग एंगल्स, rhombus में तो एंगल्स बाइसेक्ट करते ही हैं, ये rhombus की प्रॉपर्टी है, rhombus में तो एंगल्स बाइसेक्ट करते ही हैं। उसने कहा डू नॉट हैव, तो हमने कहा ये तो rhombus की प्रॉपर्टी है, ये तो rhombus में होता ही है, तो इसका मतलब इसका तो सवाल ही नहीं उठता कि ये rhombus में ना हो। तो उसने कहा था दोनों में नहीं है, तो ये तो rhombus में है, तो दोनों का तो सवाल ही नहीं उठता। ऐसा कोई कहे कि इसमें भी नहीं होना चाहिए, इसमें भी नहीं होना चाहिए, तो अगर एक में भी हो गया तो कैन वी से दैट नहीं का तो सवाल ही नहीं उठता, तो कैन वी से ये भी आंसर नहीं है। तो तीन ऑप्शन हमने एलिमिनेशन एलिमिनेट कर दिए, तो 100% ऑप्शन सी आंसर होना चाहिए इसका। बट फिर भी एक बार इसको देख लेते हैं कि कैसे इसको हम रख सकते हैं, कैसे कैसे ये आंसर हमारा हो सकता है। उसने कहा है ना तो rhombus का पार्ट हो हमेशा, ना ही काइट का। जब डू नॉट हैव लिखा है तो हमेशा, मतलब ना तो वो हमेशा rhombus में आए और ना ही हमेशा काइट में आए, यही कहना चाहता है ना। अब वो कहते हैं कि two acute two obtuse angle. आप कहेंगे सर ये तो बात सही लग रही है कि दो एक्यूट है दो ऑब्ट्यूस है, ऑब्ट्यूस मतलब एंगल 90 से ज्यादा है, बट rhombus का हमने कहा एक स्पेशल केस स्क्वायर भी होता है जिसमें चारों एंगल 90 हो जाते हैं, है ना। तो कैन वी से दैट ऐसा हमेशा तो नहीं है ना, कैन वी से ऐसा हमेशा तो two acute and two obtuse angle हमेशा तो नहीं है। इसका मतलब ये rhombus के केस में चल सकती है बात, क्योंकि ऐसा हमेशा नहीं है। ऐसे ही काइट के केस में जाएं तो उसमें भी ऐसा नहीं है, क्योंकि अगर काइट स्पेशल, हाँ जी, काइट का स्पेशल केस rhombus है तो rhombus का स्पेशल केस आगे स्क्वायर है। तो अगर काइट में opposite two pairs of sides equal होती हैं तो can we say that ultimately rhombus को भी हम काइट बोल सकते हैं, rhombus को बोल सकते हैं, तो अल्टीमेटली स्क्वायर को भी काइट बोल सकते हैं। तो उसने कहा था two acute two obtuse angle होते हैं, हमने कहा ऐसा कोई जरूरी नहीं है, तो इसका मतलब ये भी कोई जरूरी नहीं है rhombus में दोनों एक्यूट दो ऑब्ट्यूस एंगल हो, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, काइट में भी ऐसा कोई जरूरी नहीं है, तो दोनों के केस में ये जरूरी नहीं है। और यही उसने कहा था डू नॉट हैव, हमने कहा ये हमेशा नहीं होगा, तो कैन वी से यही आंसर बनेगा। वैसे इसमें ए बी और डी ऑप्शन बड़े आसानी से एलिमिनेट हो जाते हैं अगर हम सिर्फ rhombus पे ध्यान दें, है ना। लेकिन अगेन आंसर एक ही बचता है ऑप्शन एलिमिनेट करके, दैट इज ऑप्शन सी। तो option C would be the right answer of this question.